तो ये सवाल की हम नैवेद्ध क्यूं अर्पित करते हैं? हम सभी देवी देवताओं को एक सा नैवेद्ध नहीं चड़ाते, ये बहुत अलग है, इसके पीछे एक पूरा विज्ञान है, पत्ते और फूल और फल और भोजन से लेकर, या तो उसे बढ़ाने के लिए, या उसे प्राप्त करने के लिए नैवेद्ध दो तरह के होते हैं क्योंकि वे खाना चाहते हैं, देवता उस तरह नहीं खाते जैसे हम खाते हैं, नहीं ये एक, इसके बहुत से पहलू है, अगर मैं इन सब में जाता हूँ, तो ये आपके लिए बहुत जादा हो जाएगा, पर एक सरल चीज है, भक्ति, इसके पीछे एक विज्ञान है, ले देखिए, आपको ये समझना चाहिए, भारत एक इश्वर विहीन देश है, आपको ये पसंद नहीं है, जब मैं इश्वर विहीन कहता हूँ, तो यही एक मात्र संस्कृती है, जो साफ साफ समझती है कि इश्वर को हमने बनाया है, हर जगे लोग सोचते हैं कि भगवान ने उन्हें बनाया है, यहां हम जानते हैं कि वो हम हैं जिन्होंने देवताओं की रचना की है, इस देश में देव निर्मान की एक पूरी तकनीक है, कि आप चाहे जैसा देवता बना सकते हैं, इसलिए आज हमारे पास 33 करोड देवी देवता हैं, पर ये तब हुआ, जब हमार अबादी 33 करोड थी, जब से यूरोपियन और दूसरे आये, और इतने सारे देवी देवताओं को लेकर हमें शर्मिंदा महसूस कराया, हमने अपनी कल्पना शक्ती खो दी, हम देवताओं की संख्या कम करने की कोशिश कर रहे हैं, पर चाहे जो भी कहा सुना जाए, हर घर म दो दर्जन देवी देवता होंगे, उससे नीचे काम नहीं चल सकता, कम से कम दो दर्जन, उससे कम पर हम भटके हुए महसूस करते हैं, अब वहां उपर बैठे किसी भगवान का विचार, वास्तव में एक पश्यमी विचार है, जब मैं पश्यमी कहता हूँ, तो भारत से पश्यमी की और जो कुछ भी है, वो हमारे लिए पश्यमी है, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल है, तो ये वास्तव में यही है, यहां हमने इसकी और उस तरह कभी नहीं देखा, यहां हमने कहा, आपके पास कितनी भी संख्या में देवी देवता हो सकते हैं, एकी घर में लो वारे घर इतने बड़े नहीं है, वरना हमने पच्चिस सो देवता रखे होते हैं। देव निर्मान का विज्ञान या तकनी इन अर्थों में है, कि हमने समझा कि अस्तित्व में हर जगे एक ही उर्जा है। ये एक पत्थर हो सकती है, ये एक पेड़ हो सकती है, एक फूल हो सकती है, फल हो सकती है, ये एक जानवर हो सकती है, एक पक्षी, एक मनुष्य हो सकती है, तो अगर एक पत्थर मनुष्य बन सकता है, देखिए, जो मिट्टी था, जो वहां कीचर था, वो भोजन बन गया, जो यहां जो था, कल में उस पर चल रहा था, आज ये यहां सिकंदर महान के रूप में बैठा है, ये सिकंदर महान पुराना वाला अब वहाँ है? हाई या ना? तो अगर मिटी सिकंदर महान बन सकती है, तो क्या हम उसे कुछ और बनने के लिए परिश्कृत नहीं कर सकते? तो हमने इसे समझा, इसे प्रान प्रतिष्ठा का विज्ञान कहा जाता है, अगर ये मिटी एक मनुष्य, एक पेड, एक फूल, एक फल बन सकती है, अगर आप सही ताल पैदा करते हैं, तो ये एक दिव्वे इकाई बन जाएगी, ये एक दिव्वे उपस्तिती बन जाएगी ये ही प्रान प्रतिष्ठा का पूरा विज्ञान है, इसलिए लोगों ने अलग-अलग तरह के देवी देवता बनाना शुरू कर दिया, विभिन ने उद्देश्यों के लिए विभिन तरह के देवी देवता, ये सिर्फ विश्वास प्रणाली नहीं है, आप मंदिरों में गए है? आप जाकर ध्यानलिंग में बैटते हैं, वो कैसा महसूस होता है, बहरवी में जाइए, वो कैसा महसूस होता है, बहुत अलग, जाकर आदी योगी आलियम में बैठिये, बहुत-बहुत अलग, क्योंकि उन्हें अलग-अलग तरीके से प्रान प्रतिष्ठित किया गया है एक ही उर्जा की अलग-अलग अभिव्यक्तियां आज भी यही बात है वही उर्जा खुद को एक पत्थर एक पेड़ एक फूल एक फल एक पक्षी एक पशू एक मनुष्य के रूप में अभिव्यक्त कर रही है वही चीज अगर उसे उसकी सबसे सूक्ष्म संभावन तक ले जाया जाए तो वो दिव्य बन जाती है तो यहां हमने भगवान के नीचे आने का इंतजार नहीं किया हमने अपने हिसाब से हमारे देवता बना लिए हमें अब भी यह स्वतंत्रता है कि अगर हमें मौझूदा भी वेक्टियों में से कोई पसंद नहीं आता तो हम नय बना सकते हैं जिने इश्ट देवता कहा जाता है आप खुद का देवता या देवी बना सकते हैं कहीं भी और यह स्वतंत्रता नहीं है यह परम लोकतंत्र है जहां आप अपने खुद के भगवान की रचना कर सकते हैं लोगों के पास ऐसी स्वतंत्रता और किस जगह है आपको उसी भगवान को मानना पड़ेगा जो वो आपको बताते हैं, वरना आप गए समझो. तो ये सवाल कि हम नवेद क्यों अरपित करते हैं, हम सभी देवी देवताओं को एक सा नवेद नहीं चड़ाते, ये बहुत अलग है. वो उर्जा जो उन्हें चाहिए, हम वही उन्हें अरपित करते हैं. उदारन के लिए ध्यान ले, कोई अरपन नहीं, उन्हें कुछ नहीं चाहिए. अगर उस मंदिर में अगले हजार सालों तक भी कोई नहीं जाता, और आप हजार साल बाद वापस आते हैं, तो भी वो वैसा ही रहेगा. वे वही बैठे रहेंगे, वे एक योगी हैं, उन्हें किसी के ध्यान की जरूरत नहीं है, मगर भेरवी इस तरह नहीं है, हमें हर रोज उन्हें अरपन करना पड़ता है, हमें उनकी देखभाल करनी पड़ती है, अगर आप उनकी देखभाल ना करें, तो शुरू में वे क् खास तरह का नवेत्य है, जो उस तरह की उर्जा को पोशित और सहयोग करता है, तो इसके पीछे एक पूरा विज्ञान है, पत्ते और फूल और फल और भोजन से लेकर, हर देवता के लिए हर चीज अलग होती है, आज वे बहुत सारे लोग बस कुछ कर रहे हैं, वे जो भ खास की पत्ती को अपने हाथ में लेकर महसूस कीजे, ये कैसी महसूस होती है, आप दूसरी पत्ती लेकर देखिए, वो कैसी महसूस होती है, अगर आप समवेधन शील हैं, तो हर पेड़ और हर पत्ती अलग महसूस होगी, अगर आप इसकी और समवेधन शील नहीं है, तो स उसका सहयोग करता है या तो उसे बढ़ाने के लिए या उसे प्राप्त करने के लिए दोनों नवेद्य दो तरह के होते हैं एक बस भगवान को दिया जाता है और दूसरे को बस वहां रखकर लोगों को दे दिया जाता है तो ये दो अलग तरह के नवेद्य होते हैं एक आपक प्रणाली है